हाई गाईज, आयाना लाइस्टाइल में आप सबका स्वागत है हम डिजाइन नमबर 53 पे आ गए हैं यह डिजाइन बौत सिंपल सा डिजाइन है और बहुत ब्युटुफुल सा डिजाइन है यह डिजाइन हमाई सबस्क्राइबर ने हम से रिक्वेस्ट किया था अगर आप जानना चाहते हैं डिजाइन कैसे बनेगा तो प्लीज इस वीडियो को end तक देखे इस डिजाइन का look देख सकते हो आप बनने के बाद इस तरह से दिख रहा है यह डिजाइन हमने आपको 40 फंदो और 30 सिलाई में complete करके दिखाई है अगर आप जानना चाहते हैं डिजाइन कैसे बनेगा तो प्लीज इस वीडियो को end तक देखते रहे है और प्लस आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे red बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि कोई भी वीडियोज हमारे चैनल के मिस ना हो अब हम चलते हैं सीधा ट्यूटोरिल की तरफ आप देख सकते हो 40 फंदे हमने आपे अल्रेडी डाल दिया है अब हम सबसे पहले ग्रे बेस बनाएंगे ग्रे बेस बनाने के लिए हमें साइट के दोनों तरफ पाच-पाच फंदे छोड़ेंगे पाच फंदे बुनने के बाद में इसके बाद हमारे जो ये दो फंदे हैं हम इन दो फंदों का एक फंदा करेंगे फिर वापिस उन आगे लागे दो का एक करेंगे फिर उन आगे लागे एक फंदा बनेंगे फिर बीच के हम बीस फंदे बनेंगे एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननस और बीस बीस फंदे बनने के बाद हम इन दो फंदो का एक फंदा करेंगे फिर उन आगे लागे दो फंदो का एक फंदा बनेंगे फिर उन आगे लागे सिंगल फंदा एक बनेंगे और अब यह जो पाच फंदे बचते हैं इनको हम यहाँ पे छोड़ देंगे जैसे मैंने पहले बताया था दोनों तरफ से हमें पाच-पाच फंदे छोड़ने हैं यहाने कि अब हम यह पाच फंदे बना बने छोड़ देंगे और अगली सिलाई में एक-अफंदा बुनते जाएंगे इस तरह से हमारी फूर्स सिलाई कंप्लीट होती है अब हमाते हैं न दूसरी सिलाई पर ढूस्टी बुनी जाएगी वैसे तो हम यह मान के चलता हैं कि जितने भी हमाई सब्सक्राइबर्स हैं सबको plain उल्टी सिलाई बुननी आती होगी फिर भी जिस reference purpose के लिए हम यहाँ पर आपको यह पूरी second सिलाई बुनके दिखा रहे हैं अगर आपको कोई भी confusion हो तो आप यहाँ पर दूर कर लें क्योंकि आने वाले जो जितनी भी सिलाई होंगी उसमें मैं आपको दूसरी सिलाई का रेफरेंस काफी दूंगी तो आप प्लीज यही पर अपना कॉंसेप्ट अच्छे से क्लियर कर लें जैसे कि मैंने स्टाइक में बताया यह डिजाइन जो है हमाई सब्सक्राइबर के डिमांड पर हम बना रहे हैं तो अगर आपके पास भी कोई डिमांड है आप चाहते है किसी डिजाइन का हम त्यूटोरल आपको बना के प्रवाइड करें तो प्लीज आप उसकी डीटेल नीचे कॉमेंट सेक्शन में डाल दीजे या फिर दिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा इमेल आईडी लिखा है उसमें अपने डीटेल डाल दीजे हम विदिन 10 तू 15 डेज आपके उस डिजाइन को प्रवाइड करने का च्राइब करेंगे जो पाच फंदे हम दे बिना बुने चोड़ेते हैं उसमें से एक फंदा हम बुन लेंगे यानि कि अब हमारे चार फंदे बिना बुने रह जाएंगे सिलाई पर इस तरह से दूसरी सिलाई कम्तीट करके हम आते हैं तीसरी सीधी सिलाई की तरफ तीसरी सलाई में चार फंदे चोड़ते वे हम इन दो फंदों का एक फंदा करेंगे और फिर एक फंदा हम प्लेन बनेंगे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज आप अभी की सलाईयां प्रॉपरली देख लें ताकि आप कोई confusion ना रहे क्योंकि आगे की आने वाली 11 से 20 सलाई आपको इनी सलाईयों के रेफरेंस से बनानी होंगी फिर जाली डालेंगे तीसरी सलाईय का बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है हमें इसे प्लेन मुन्नी है और बस जाली की उपर जाली डालनी है ये जो सिलाईों का मैं वीडियो दे रही हूँ, प्लीज आप इने ध्यान से देखे ताकि आपको कोई confusion ना रहे, मैं आपको 10 सिलाई तक बुनके दिखाऊंगी, बाकी जो 11 से लेके 20 सिलाई है, वो आप इनके reference से easily बुन सकेंगे, तो प्लीज आप इनको ध्यान से देखे ता कि आपको कोई confusion ना रहे, अब ध्यान दीजे जो second जाली आने वाली है, इससे पहले हम 2 का 1 कर देंगे, अब ये जाली आ गई है, जाली के ओपर हम जाली डालेंगे, और ये 2 फंदों का 1 फंदा कर देंगे, यानि कि हमने 2 फंदे घटाए हैं और 2 फंदे हमने बढ़ा लिये हैं, अब इदर हमने 5 फंदे छोड़े थे, अब इदर से भी हम 1 फंदा बुन लेंगे, यानि कि इदर हमने 4 फंदे छोड़ दिये हैं, हर सिलाई में से 1 फंदा हम लेते चले जाएंगे अब हम आते हैं फोट सिलाई पे फोट सिलाई हमें सेकंड सिलाई के जैसी प्लेन उल्टी बुननी है और फोट सिलाई प्लेन उल्टी बुनने के बाद हम आते हैं फिफ्ट सिलाई पे पाचवी सिलाई में हमने चौती सिलाई में से एक फंदा ले लिया इस पर हम जाली डालेंगे फिर दो का एक करेंगे फिर ये जाली है इसे हम सिंगल बुनेंगे और बाकी के फंदों को प्लेन बुना जाएगा अब हमें चेक करते रहना होगा जाली कर आएगी अब देखें ये जो जाली आगई है इससे पहले के जो फंदे हैं उन दो फंदों को हम दो का एक करेंगे अब ये जाली आगई है अब उन आगे करते हुए हम दो का एक करेंगे फिर उन आगे लाके सिंगल फंदा बुनेंगे और अब पहले जो हमने चार फंदे छोड़े थे बिना बुने उन में से एक फंदा बुनेंगे और तीन फंदे हमारे रह जाएंगे इस तरह से हमारी पाचवी सिलाई कम्प्लीट हुई अब हम आते हैं छटी उल्टी सिलाई पे छटी सिलाई हमें पूरी दूसरी सिलाई के जैसी प्लेन उल्टी बुननी होगी साथी सिलाई हमें प्लेन सीधी बुननी होगी इसमें हमने दो फंदे बिना बुने जोड़ दिये हैं और अब हम यहां पे यलो कलो की उन को जोड़ेंगे. हमारा यानि की ग्रे बेस बन चुका है, अब हम बनाएंगे उपर की डिजाइन. हमने यहां पे एक फंदा बुन लिया है, अब हम दो फंदों का एक फंदा करेंगे. फिर जाली आ गई है, जाली के उपर हम जाली डालेंगे. और दो फंदे का एक फंदा करेंगे. इसके उपर हम एक सिंगल फंदा बुनेंगे. और बाकिके फंदे हम प्लेइन सीधे बुनेंगे. अब हम ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे. फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे. फिर जाली डालेंगे. फिर सिंगल फंदा बुन करेंगे इस तरह से आगे बुनेंगे. और ये जो लास्ट में हमने तीन फंदे छोड़े थे उसमें से हम एक फंदा बुन लेंगे. याने कि अब हमारे दो-दो फंदे दोनों तरफ रहे गए ये फंदा छोड़ने का मतलब ये है इससे हमारी नीचे की गोलाई बन जाए आटवी सिलाई दूसरी सिलाई के जैसे उल्टी भुनेंगे और हम आते हैं 9 सीरी सिलाई पे 9 सिलाई में हम ब्राउन कलर जोड़ेंगे अब हमने इधर एक फंदा बिना बुने छोड़ दिया है अब यहां हमने दो फंदे का एक फंदा किया फिर जाली डालेंगे और बाकी के फंदे हम प्लेन सीधे बनेंगे जब तक हमारी दूसरी जाली ने आ जाती तब तक प्लीज आपन सिलाईयों को अच्छे से देखेगा जैसा मैंने पहले भी कहा अब आगे की 11 सिलाई से लेके 20 सिलाई आपको खुद को बुननी है इनी सिलाईयों के रेफरेंस से सेम टू सेम ऐसी की ऐसी ही बुनी जाएंगी वो भी अब आप ध्यान दीजे है यहापर हमारी जाली आने वाली है तो अब हम दो फंदों का एक फंदा कर देंगे इस जाली के पहले अब यह जाली आ गई है इस जाली के उपर हम जाली डालेंगे जैसी हम अब तक डालते आएं है फिर जाली डालने के बाद उन आगे करके सिंगल फंदा बुनेंगे और बागी के प्लेन फंदे बुनेंगे इस तरह से बाकी के फंदों को प्लेन बुनते वे लास के जो हमारे दो फंदे बच रहे हैं इनमें से हम एक फंदे को और बुन लेंगे और हमारा एक ही फंदा सिलाई पे रह जाएगा इसके बाद 10 सिलाई हमें plane उल्टी बुनी है दूसरी सिलाई के जैसे और हम आते हैं 20 सिलाई की तरफ अभी तक हमारी जाली 20 सिलाई में इस तरफ गूम रही थी अब 21 सिलाई से हमारी जाली दूसरी तरफ गूमने लगेगी और right side में जो आप जाली का pattern देख रहे हो जो इस तरफ जा रहा है वो दूसरी तरफ हम गुमाएंगे sweater में जो zigzag pattern है वो जाली गुमा के इसी तरह से आएगा और जो हम एक एक फंदा बिना बुने छोड़ देते उसके वज़े से हमारी नीचे की जो गुलाई हमें स्वेटे में चाहिए वो भी आ गई है अब हम बढ़ते हैं 21 सिलाई की तरफ मैं आपको यहाँ पे 24 वी सिलाई तक बुनके दिखाऊंगी उसके बाद बाखी की जो 6 सिलाईया है वो भी इनी सिलाई के जैसी बुनी जाएगी तो प्लीज ध्यान से देखिएगा अभी तक हम फंदे इस तरफ गटा देते ताकि हमारा मूँ लेफ्ट एं साइड की तरफ आए अब 21 सिलाई से हमें राइट एंड की तरफ फंदो को गुमाना है यानि कि यह जो जाली आ गई है इसके उपर अब हम जाली डालेंगे दो फंदो का एक करेंगे फिर यह जो जाली आ गई है इस पर हम उन आगे करके दो फंदो का एक फंदा करेंगे इस तरह से हमारे जाली का मूँ राइट एंड के तरफ जुकना चालू हो जाएगा और जो दूसरी जाली है उसको हम लेफ्ट एंड के तरफ जुकाएंगे हम ऐसा इसले करें क्योंकि हमें जिगजग व्यू चाहिए आप देख सकते हो यहांते का हमने प्लेन फंदे बुन लिया हैं अब हमारी जाली आ गई है और यह जो जाली आ गई है इसका मूँ अब हम लेफ्ट एंड के तरफ जुकाएंगे लेफ्ट हैंड में जुकाने के वज़े से हम फंदा बाद में दो का एक करेंगे यह दो का एक कर दिया फिर उन आगे लाए फिर दो का एक कर दिया और बाकी के फंदे हम प्लेन सीधे बुनेंगे इस तरह से हमारी 21 सिलाई almost complete होती है अब हम बढ़ेंगे 22 सिलाई की तरफ 22 सिलाई दूसरी सिलाई के जैसी प्लेन उल्टी बुनी जाएगी अब हम आ गए 23 सिलाई पे 23 सिलाई सीधी बुनी जाएगी अब देख सकते हो यह हमारी जाली आ गई है जाली के उपर अब हम जाली डालेंगे फिर यह जो दूसरी जाली आ गई है इसके उपर भी हम जाली डालेंगे और बाकी के फंदों को हम प्लेन सीधा बनेंगे अब हमारी वापस जाली आ गई है इस जाली को हम फिर गुमाएंगे दो का एक करेंगे दूसरी जाली आ गई है इसको फिर हम गुमाएंगे दो का एक करेंगे और इसी तरह से हम हमारी जाली को गुमाते चले जाएंगे I hope आपके सारे concepts clear होते चल रहे हैं आपको कोई confusion नहीं हो रहा है क्योंकि 24 वी सिलाई के बाद मैं सीधा आपको 38 सिलाई दिखाऊंगी इसका complete look कैसे आएगा वो बताऊंगी और 24 वी सिलाई पूरी उल्टी बनी जाएगी 24 वी सिलाई complete करने के बाद मैंने आपको सीधे हमारी 30 वी सिलाई का look दिखाया है और 30 सिलाई complete होने के बाद आप देख सकते हो left side वाली जाली हमारी दूसरी तरफ घूमने लग गई है और screen से right hand side वाली जाली हमारी दूसरी तरफ घूमने लग गई है मतलब हमें जो zigzag pattern चाहिए था वो हमारा आने लग गया है इस तरह से हमें इसे आगे बनाते जाना है तीस सिलाई के बाद हम वापस एक grey pattern उपर डालेंगे फिर उसके बाद वापस strips डालेंगे इस तरह से हमारे जो sweater है वो पूरा complete हो जाएगा अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को like करके हमें बताएं अगर चैनल को first time देखे हैं तो प्लीज इस चैनल को subscribe करें ताकि कोई भी वीडियो हमारे चैनल का आप मिसना करें तो thank you so much for watching please don't forget to like, share, comment and subscribe till then stay tuned and bye